सो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में हम लोग parts of speech पढ़ना चाहते हैं, यानी कि englishgrammar में किसी सेंटेंस को या पैराग्राफ को पूरा करने के लिए स्पीच के कितने पार्ट्स लगते हैं। स्पीच के आठ टाइप्स होते हैं, verb, noun, adjective, adverb, pronoun, interjection, conjunction और preposition. इन पार्ट्स से हम लोग अपने सेंटेंस या पैराग्राफ को ग्रामेटिकली करेक्ट बनाते हैं। तो सबसे पहले verb, जिसे हिंदी में क्रिया कहते हैं, वो किसी भी एक्शन के होने का एक्सपीरियंस कराती है, यानी कि कोई एक्शन, कोई काम हो रहा हो तो उसे verb कहते हैं, जैसे कि swim, eat, sing, go, come, take, etcetera etcetera. For example, Swati sings a song, यानी कि स्वाति एक गाना गाती है, तो यहाँ पे सिंग यानी कि गाना गाना एक क्रिया है, यानी कि verb है, तो इसको सिंग को हम लोग verb कहेंगे। इसके अलावा कपिल एट फूड, यानी कि कपिल ने खाना खाया, तो ईट की जो सेकंड फॉर्म है एट, वो उसके खाना खाने के एक्शन को दिखाती है, इसलिए वो उसकी verb है। तो parts of speech में सबसे पहली स्पीच का पार्ट कौन सा हुआ? Verb हुआ। दूसरा पार्ट है Noun, जिसे हिंदी में कहते हैं संज्ञा। इसका मतलब ये हुआ कि कोई भी पर्सन का नाम या किसी जगह का नाम, किसी चीज़ का नाम या किसी आइडिया का नाम हम लोग Noun में रखते हैं। फॉर एग्जाम्पल राम, श्याम, सुरेश, ये सारे तो नाम हो जाते हैं। इसके अलावा carpenter, doctor, swimmer, shop etcetera, ये सारी चीज़ें Noun के अंदर आती हैं। एग्जाम्पल के लिए Aslam is a good cook, तो यहाँ पर असलम जो है वो Noun के लिए आएगा। इसके अलावा carpenter did a great job, यानी कि कारपेंटर ने बहुत अच्छा काम किया, तो कारपेंटर यहाँ पर क्या हुआ? Noun हो गया। बात करें तीसरे पार्ट की, तो वो है आपका Adjective, और Adjective को हम लोग हिंदी में विशेषण कहते हैं। ये एक ऐसी चीज़ होती है जो कि Noun या Pronoun के बारे में कोई ना कोई विशेषता या फिर कोई खासियत बताती है, right. For example hungry, beautiful, young, yellow, इस तरीके की चीज़ें। जैसे कि मान लो कि, कि कोई Noun या Pronoun है, उसके कलर के बारे में बता दिया, या फिर उसकी ब्यूटी के बारे में बता दिया, या भूख के बारे में, या फिर उम्र के बारे में, कुछ भी बता सकती है, right. For example Vijay was hungry, तो विजय तो Noun है और उसकी जो खासियत है वो ये है कि वो भूखा है, तो हंग्री यहाँ पर उसके लिए Adjective हो जाता है, राइट। या फिर बटरफ्लाई इज़ ब्यूटीफुल, तो बटरफ्लाई कैसी है? ब्यूटीफुल है, तो ये उसकी क्या बताती है? Adjective, यानी कि उसकी विशेषता बताती है। और तीसरा ये है कि Rahul is younger than Sunil, तो इसका मतलब राहुल जो है वो सुनील से छोटा है, तो ये जो यंगर शब्द है ये उसकी विशेषता बता रहा है, ये उसका Adjective बता रहा है। चौथा पार्ट है Adverb, यानी कि क्रिया विशेषण। अब Adjective और Adverb के अंदर कंफ्यूजन होता है। Adjective जो है वो आपको Noun या Pronoun के बारे में कोई विशेषता, कोई खासियत बताता है, लेकिन Adverb जो है वो आपको क्रिया यानी कि verb के बारे में कुछ खासियत बता सकता है, राइट। जैसे कि फास्ट, वेरी, यस्टरडे, ऑलवेज, इस तरीके के शब्द। जैसे कि मैं समझाता हूँ कि विजय वाज वेरी हंग्री। अब हंग्री जो है वो विजय की Adjective दिखा रहा है, लेकिन वेरी शब्द जो है ना ये क्रिया यानी कि उसकी भूख को दिखा रहा है कि वो कितना ज़्यादा भूखा है।
राइट। तो जो वेरी शब्द है वो उसका Adverb दिखा रहा है। बात करें पांचवें Parts of Speech की तो वो है Pronoun, जिसको हम सर्वनाम भी कहते हैं। और Pronoun का जो यूज़ होता है वो Noun की जगह पे किया जाता है। कभी-कभी क्या होता है कि हम बार-बार Noun का यूज़ नहीं करते हैं, उसकी जगह Pronoun का यूज़ कर देते हैं। For example he, she, it, they, our, etcetera etcetera, right. जैसे कि एक सेंटेंस हमने पढ़ा था कि Vijay was very hungry, he went to hotel. मतलब विजय बहुत ज़्यादा भूखा था तो वो खाना खाने के लिए होटल चला गया, राइट। तो यहाँ पर पहले सेंटेंस में तो विजय का यूज़ किया था, लेकिन अगले सेंटेंस में हमने विजय की जगह ही का यूज़ कर दिया। बार बार विजय का यूज़ ना करके हम लोग ही का यूज़ कर रहे हैं। तो ही जो है वो Pronoun हो गया, किसके लिए? विजय के लिए। और एग्जाम्पल लेंगे तो our school is off today, यानी कि आज हमारा स्कूल बंद है। तो यहाँ पे आवर शब्द का जो यूज़ हुआ है वो Pronoun के लिए हुआ है, राइट। हम सब लोगों का स्कूल है। अब अगर मैं कहूँ कि राम का स्कूल है या श्याम का स्कूल है या रोहित का स्कूल है, तो इतने सारे नाम लूँगा, तो इसलिए एक जगह पे मैंने आवर ले लिया नाम। तो ये आवर जो है वो सबके लिए Pronoun का काम कर रहा है। बात करें अगले Parts of Speech की तो वो है आपका Interjection. अब Interjection को हिंदी में विस्मयादि बोधक कहते हैं। बहुत ही भयानक सा नाम लगता है, लेकिन बड़ा ही अच्छा है ये। इसके अंदर हम ऐसे शब्दों का यूज़ करते हैं जो कि हमारे स्ट्रॉन्ग इमोशंस को दिखाएं, राइट। फॉर एग्जाम्पल अलास या वाव, ब्रावो, ऐसे शब्दों का हम लोग यूज़ करते हैं सेंटेंस के अंदर जिससे कि हमारे इमोशंस बाहर निकल के आते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर आप कोई मैच देखने गए हो और आपकी टीम मैच जीत जाए तो आप एक्साइटेड होकर के चिल्लाते हो कि bravo we won the match, हम लोग मैच जीत गए। तो ये जो ब्रावो वर्ड है वो आपके इमोशंस को दिखा रहा है। इसके अलावा वाव what a park या what a movie, तो इस चीज़ को भी शो करने के लिए हम लोगों ने वाव शब्द का यूज़ किया। ख़ास बात यह है कि इन शब्दों के बाद एक्सक्लेमेटरी साइन का यूज़ होता है और जो कुछ इस तरीके से दिखता है, राइट। तो ये आपको किसी भी वर्ड के सामने दिख जाए तो आप समझ जाना कि वहाँ पर इमोशंस की बात हो रही है, स्ट्रॉन्ग इमोशंस की बात हो रही है। सातवां जो Parts of Speech है वो है Conjunction. अब Conjunction के नाम से ही पता चलता है कि संयोजन, यानी कि ये चीज़ों को जोड़ने का काम करता है। हम लोग इसके अंदर ऐसे वर्ड्स का यूज़ करते हैं जो कि किसी सेंटेंस को या फ्रेज को या क्लॉज को जोड़ने का काम करें। For example and, but, although, neither, either, or, nor, ऐसे शब्द अगर आपको नज़र आते हैं तो वो जोड़ने का काम कर रहे हैं। जैसे कि either I am in और आउट, तो यहाँ पर जो और वर्ड है वो इन और आउट दो क्रियाओं को, दो वर्ब्स को आपस में जोड़ रहा है, दो सेंटेंस को आपस में जोड़ सकता है, राइट। जैसे कि एक और एग्जांपल लेंगे कि I like to watch TV and eat fruits. तो यहाँ पे जो एंड वर्ड है वो इस पहले वाले सेंटेंस को या और दूसरे वाले सेंटेंस को, मतलब पहली वाली जो Verb है उसको और दूसरी वाली Verb जो है उसको आपस में जोड़ने का काम कर रहा है। जैसे कि मुझे टीवी देखना पसंद है और साथ-साथ फ्रूट खाना भी पसंद है, तो एंड वर्ड जोड़ने का काम करता है, इसलिए हम लोग इसको Conjunction कहते हैं।
राइट। इसके अलावा जो आठवां Parts of Speech आता है वो आता है हमारा Preposition, यानी कि पूर्व सर्ग। इसका मतलब ये होता है कि ये Noun या Pronoun से पहले यूज़ किया जाता है और ये उसके बारे में कुछ जानकारी देता है, यानी कि टाइम हो गया, डायरेक्शन हो गई, या फिर ऐसी ही कोई और जानकारी, जैसे कि in, at, under, during, over, before, after, ऐसे जितने वर्ड होते हैं ये Preposition के अंदर आते हैं और इनका यूज़ किया जाता है Noun से पहले। जैसे कि अगर एग्जांपल दूं कि the Tom is under the table, यानी कि टॉम मान लो कि एक बिल्ली है, टॉम एंड जेरी आप लोगों ने देखा होगा, तो Tom is under the table, तो टॉम के बारे में ये जानकारी मिल रही है कि वो टेबल के नीचे है। या फिर my bag is in the car, यानी कि जो मेरा बैग है वो कार के अंदर है। तो इन वर्ड जो है वो मेरे बैग के बारे में बता रहा है कि मेरा बैग कहाँ है, कार के अंदर है, या फिर टॉम जो है वो टेबल के नीचे है। तो ऐसे जो वर्ड्स होते हैं वो आपको इसके बारे में कुछ जानकारी देते हैं Noun या Pronoun के बारे में। तो इन्हें हम लोग क्या कहते हैं, Preposition कहते हैं। सो फ्रेंड्स, I hope ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल साबित रही हो और इसके अंदर बताई हुई सारी चीज़ें आपके लिए हेल्पफुल साबित रही हो। इसके बाद भी इसके अंदर आपको कोई क्वेश्चन आता है, कोई क्वेरी आती है, कोई दिक्कत आती है या फिर हमसे कोई गलती हो जाती है तो नीचे कमेंट सेक्शन के अंदर आप हमें बता सकते हैं। सो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो के अंदर बस इतना ही। See you in the next one.